हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम है Lakshay, फर्स्ट इन इंडिया आप लोगों के लिए, क्योंकि दुबई में तो आप लोगों को पता है टेक्निकल गुरुजी है ही, बट इंडिया में आप लोगों के लिए फर्स्ट आप लोगों को देखने के लिए मिलता है iPhone SE third generation. और आप लोगों को एक प्रॉमिस किया था, आप लोगों को पता ही है कि ये iPhone SE third generation जो है मैं गिव अवे करने वाला हूं, और इसलिए मैंने परचेज भी किया। आप लोग बोल रहे हो कि क्यों परचेज किया, मैंने कमेंट्स पढ़े जो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में डाले थे, तो परचेज आप लोगों को गिव अवे के लिए किया है। जो मैंने प्रॉमिस आप लोगों को एक बार कर दिया उसको पूरा भी करना है। तो ये फोन जो है गिव अवे होने वाला है, लेकिन आप लोगों के लिए जो है अनबॉक्सिंग आ चुकी है। और यहाँ पे जो है मैंने starlight कलर लिया, व्हाइट। तीनों कलर्स जो iPhone SE second generation में थे वो थोड़े जो है इस बार डिफरेंट है iPhone SE third generation में। मैंने एप्पल की वेबसाइट पे भी जो है कंपैरिजन किया, तो यस जो कलर्स है यहाँ पे डिफरेंट है। और व्हाइट कलर जो है बहुत ज्यादा सिंपल और कॉमन कलर और बहुत ज्यादा प्रीमियम लगता है। रेड लेते ब्लैक लेते तो किसी सब्सक्राइबर को शायद पसंद नहीं आता, इसलिए मैंने जो है यहाँ पे iPhone SE third generation या फिर iPhone SE 2022 कुछ भी बोल सकते हैं, आप लोगों के लिए जो है परचेस कर लियो। यहाँ पे जो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हम लोग अभी चलेंगे टेबल पे। उससे पहले गिव अवे स्टेप्स आप लोगों को लास्ट टाइम बता देता हूं मैं यहाँ पे। सबसे पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल नोटिफिकेशन को ऑल करना है, इंस्टाग्राम पे आप लोगों को फॉलो करना है, और थर्ड चीज डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म का लिंक है वो भी करना है। अनाउंसमेंट जो विनर की होगी वो नेक्स्ट वीक होगी, अभी फेस्टिवल वगैरह है, अभी अनाउंसमेंट करूंगा कोई भी मजा नहीं आएगा, तो नेक्स्ट वीक जो है अनाउंसमेंट होगी ताकि सारे लोग जो है अच्छे से वीडियो को देखें और जो भी विनर होगा उसको पता चल जाए। तो आप लोग जो है वेट करना विनर की अनाउंसमेंट का। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को सारे के सारे जो गिव अवे स्टेप्स मिल जाएंगे। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं iPhone SE third generation की अनबॉक्सिंग। उससे पहले आप लोग कुछ सिनेमेटिक शॉट्स देख लो। ओके गाइस, तो स्टार्ट करते हैं iPhone SE third generation की अनबॉक्सिंग। ये है मेरे पास 64 GB starlight model, और आप लोगों को iPhone SE third generation में जो है 128 GB और 256 GB दोनों वेरिएंट्स देखने के लिए मिलते हैं। और मैंने यहाँ पे जो है 64 GB purchase किया है। दो हम लोगों को यहाँ पे जो है पुल टैब देखने के लिए मिलते हैं। इस बार एप्पल ने जो है साइड में यहाँ पे स्टिकर दिया मैन्युफैक्चरिंग वाला, आप लोगों को जो यहाँ पे साइड में देखने के लिए मिलता है। पहले ये स्टिकर जो है बैक साइड पर होता था, एप्पल ने जो है एक और नया चेंज किया है जो मैंने सोचा मैं आप लोगों को बता दूं। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे एक पुल टैब नीचे देखने के लिए मिलता है और नीचे वाले पुल टैब से जो है हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो नीचे वाला पुल टैब यहाँ पे निकाल देते हैं, उसके बाद ये ऊपर वाला पुल टैब, ये दोनों पुल टैब जो है मैंने निकाल दी। और यहाँ पे अब आप लोगों के सामने iPhone SE third generation, और ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम कलर है वाइट, और इसलिए मैंने जो है वाइट परचेज की। और I guess जो भी सब्सक्राइबर होगा उनको भी जो है वाइट ही कलर पसंद आएगा। यहाँ पे आप लोगों को जो है एक केबल देखने के लिए मिलती है एप्पल की, जिसकी कोई भी नीड नहीं है। और यहाँ पे जो है design by Apple in California, आप लोग यहाँ पे जो है देख सकते हो।
और इसके अंदर आप लोगों को सिम इजेक्टर टूल और एक ही एप्पल स्टिकर हम लोगों को यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो सारी डॉक्यूमेंटेशन को जो है हम लोग साइड में रख देते हैं और अब हम लोग बात कर लेते हैं तो all new iPhone SE third generation की। तो यहाँ पे जो है आप लोग iPhone SE third generation देख सकते हो और एप्पल ने जो है इस बार यहाँ पे एक स्पेशल रैप भी लगाया है जहाँ पे सारी चीज़ें एप्पल ने जो है क्लियरली मेंशन करी हैं। तो आप लोग जो है यहाँ पे इसको देख सकते हो। और ये है हमारा iPhone SE third generation. बहुत ज़्यादा सिंपल लग रहा है, बहुत ज़्यादा कूल लग रहा है। iPhone SE second generation और थर्ड जनरेशन में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये 12 Pro 12 Pro Max में हम लोगों को जो है ऐसी शीट देखने के लिए मिली थी। और अब जो है इसको हम लोग यहाँ पे सिंपली रिमूव कर देते हैं आप लोगों के सामने और यहाँ से जो है बैक से भी ये जो है रिमूव होने वाला है। तो ये आ गया iPhone SE third generation. कुछ ज़्यादा बड़ा चेंज नहीं है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस मेरे को यहाँ पे नहीं लग रहा। आप लोगों को सेम चीज़ें जो सेकंड जनरेशन में वो आप लोगों को देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे एप्पल का फेमस साइलेंट स्विच, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन देखने के लिए मिलता है। नीचे यहाँ पे स्पीकर ग्रिल और आप लोगों का चार्जिंग पोर्ट और यहाँ पे जो है सिम ट्रे और पावर ऑन ऑफ बटन आप लोगों को देखने के लिए मिलता है। ऊपर से बिल्कुल खाली है। यहाँ पे 12 मेगापिक्सल का सिंगल आप लोगों को कैमरा देखने के लिए मिलता है। इसलिए मैं इस iPhone SE third generation को जो है स्टूपिड एडिशन थर्ड जनरेशन बोलता हूँ। I am sorry, बहुत लोग शायद एग्री करेंगे, बहुत सारे लोग शायद एग्री नहीं करेंगे, बट मेरे को जो है फोन वर्थ नहीं लगा। बट आप लोगों को जो है यहाँ पे इसको गिव अवे करना है तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए जो है परचेज कर लेता है। यहाँ पे फोन का जो है फर्स्ट बूट हो चुका है, तो यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हो। और आप लोगों का कौन सा कलर जो सबसे ज्यादा फेवरेट है इन तीनों में से, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। आगे चलेंगे, फोन जो है यहाँ पे आप लोगों को हेलो देखने के लिए मिल जाता है फोन पे, और फोन को जो मैं बिल्कुल सेट कर दूंगा, बिल्कुल बूट कर दूंगा और फिर आप लोगों के लिए जो है रेगुलर वीडियोस आती रहेंगी और सारा कुछ जो हम इस iPhone SE third generation पे करते रहेंगे। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है इस iPhone SE third generation में, वो है यहाँ पे परफॉर्मेंस। आप लोगों को A15 bionic chip देखने के लिए मिलती है जो पूरी iPhone 13 series में है, और साथ ही साथ आप लोगों को जो है 16 कोर यहाँ पे जो है न्यूरल इंजन देखने के लिए मिलता है। 16 कोर न्यूरल इंजन यहाँ पे जो है iPhone SE third generation में, iPhone SE second generation में नहीं था। ये बिल्कुल 12 mini के जैसे बिल्कुल सेम है। और आप लोगों को जो है 1.2x better graphics performance देखने के लिए मिलती है अगर हम लोग कंपेयर करें iPhone SE 2 को और iPhone SE third generation को। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो है यहाँ पे 5G। आप लोगों को iPhone SE third generation में जो है 5G देखने के लिए मिलता है, बट अनफॉर्चुनेटली जो है यहाँ पे हाई स्पीड नेटवर्क बैंड्स ये iPhone SE 3 जो है बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करता। मतलब अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो 5G जो MM वेव वाला होता है वो इस iPhone SE third generation में नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट चीज है यहाँ पे battery life. Battery life बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। iPhone SE second generation में इतनी अच्छी battery life नहीं थी और यहाँ पे जो battery life है इस iPhone SE third generation में वो सेम है iPhone 12 mini जैसी। आप लोगों को जो है 2 आवर्स एक्स्ट्रा वीडियो प्लेबैक देखने के लिए मिलता है। मतलब iPhone SE second generation में था 13 आवर्स का, इसमें आप लोगों को 15 आवर्स का जो है यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। उसके बाद इस iPhone SE third generation की एक इंपॉर्टेंट चीज है वो है ये सिंगल कैमरा आप लोगों को 12 मेगापिक्सल का देखने के लिए मिलता है। और ये iPhone SE third generation का जो कैमरा है इसमें क्या इंप्रूवमेंट्स है, सबसे पहले जो आप लोगों को स्मार्ट HDR4 देखने के लिए मिलता है, डीप फ्यूजन देखने के लिए मिलता है, फोटोग्राफिक स्टाइल्स देखने के लिए मिलता है जो iPhone 13 series में है।
ये एक अच्छी एप्पल ने जो है सॉफ्टवेयर इंप्रूवमेंट करी है इस iPhone SE third generation में, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है परचेज कर लें। और लास्ट चीज जो आप लोग स्लोमो रिकॉर्ड कर सकते हो 1080 एट 120 फ्रेम्स पर सेकंड, तो ये जो है एक इंपॉर्टेंट चीज हो सकती है। बट मैं स्टिल बोलूंगा कि आप लोगों को जो है अच्छी खासी कैमरा परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलती है। जो एंड्रॉइड यूजर्स एक आईफोन पे स्विच करना चाहते हैं तो वो जो है ये परचेज कर सकते हैं, लेकिन तभी अगर आप लोगों को एक टच आईडी वाला फोन चाहिए, एक होम बटन वाला छोटा फोन चाहिए, वरना 12 मिनी और बहुत जल्दी 13 मिनी आईफोन 11 एक बहुत ज्यादा बेटर ऑप्शन हो सकते हैं। इस iPhone SE third generation की एक लास्ट चीज वो है कि आप लोगों को फ्रंट और बैक में सेरेमिक शील्ड देखने के लिए मिलती है। जो ग्लास एप्पल ने आईफोन 13 सीरीज में यूज किया, सेम आप लोगों को जो है iPhone SE third generation में देखने के लिए मिलता है। और मैं एक चीज जरूर बोल सकता हूं कि यहाँ पे जो है ये ग्लास थोड़ा और प्रीमियम लग रहा है, मतलब iPhone SE second generation और iPhone SE third generation को अगर हम लोग कंपेयर करें तो iPhone SE third generation जो है बेटर प्रोडक्शन और बेटर फील आप लोगों को जो प्रोवाइड करता है। तो बस ये था iPhone SE third generation का मेरा क्विक अनबॉक्सिंग और रिव्यू। आप लोगों के लिए और डिटेल वीडियोस आएंगी और कंपैरिजन आएंगे, battery test आएगा, 12 mini versus iPhone SE third generation, ऐसी बहुत सारी वीडियोस आएंगी। आप लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, गिव अवे में आप लोग पार्टिसिपेट कर लेना, इस वीडियो को लाइक जरूर करना। जल्दी से जल्दी मैंने आप लोगों के लिए जो है कोशिश करी वीडियो लाने की। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Good bye.